हेलो एवरीवन, आप लोग कैसे हैं? होप बहुत ही अच्छे होंगे। फ्रेंड्स, Cooking Dil Se में आपका स्वागत है। फ्रेंड्स, आज बहुत ही टेस्टी, मज़ेदार, करारी और चटपटी रेसिपी बनाएंगे। कुलचे वाले मटर जो आम बाज़ार में मिलते हैं और सभी बड़े चाव से खाते हैं और बहुत ही स्वादिष्ट लगते हैं। बस वो सोचो भी तो ही एकदम टेस्ट ऐसा होता है, एकदम मुंह में पानी आ जाता है, बहुत स्वादिष्ट लगते हैं। और साथ में गर्मा-गर्म जो कुलचे मिल जाएं तो सच में खाने का मज़ा ही आ जाता है, बहुत ही टेस्टी लगते हैं। आम आप रेडियो पे लोग बड़े चाव से खाते हैं, सभी को बहुत पसंद होता है। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। तो सबसे पहले आपको क्या करना है, एक कप लेना है ये मटर, और मटर को आपको ओवरनाइट भिगा देना है, या अगर आप ओवरनाइट ना भिगा सकें तो चार से पाँच घंटे तो ज़रूर भिगाइए। तो इस तरह से ये फूल जाएंगे और जब हम इसे बॉईल करेंगे तो बहुत ही ईजिली बॉईल हो जाएंगे और एकदम अच्छे से गल जाएंगे। तो क्या करना है, अब इन्हें मटर को अच्छे से वॉश करके प्रेशर कुकर में डाल लीजिए और उसमें इतना पानी डालना है कि जो मटर है अच्छे से डूब जाए। बहुत ज़्यादा पानी आपको नहीं डालना है। तो एक कप मटर है तो कम से कम दो से ढाई कप आप डाल सकते हैं इसमें पानी। और फिर इसमें लिड लगा दीजिए और तीन से चार सीटी लगा लीजिए तो ये अच्छे से गल जाएंगे। और हो सकता है आपका ज़्यादा भी लगे तो अपने हिसाब से इसको बॉईल कर लेना है। फिर कोई भी पैन चढ़ा लीजिए आप मीडियम फ्लेम पे और उसमें कोई भी ऑयल डाल लीजिए, दो से तीन चम्मच डालिए और उसे अच्छे से गर्म होने दीजिए। जब गर्म हो जाए तो आपको डालना है एक इंच का अदरक और पाँच से छः कलियां लहसुन की डाल लीजिए एकदम बारीक काट के, और एक से दो मिनट में अच्छे से ब्राउन हो जाएंगे। तो इसमें बहुत ज़्यादा टाइम नहीं लगता है और कच्चापन एकदम रहना नहीं चाहिए, पक जाए तो इसका स्वाद जो है एकदम चेंज हो जाता है। और साथ में जब ब्राउन हो जाए तो अब आपको डाल देना है प्याज, दो मीडियम साइज़ के रफली कटे हुए प्याज इसमें डाल लीजिए और उसे भी आप पका लीजिए। लेकिन बहुत ज़्यादा इसको ब्राउन नहीं करना है, हल्का ब्राउन करना है। जैसे ही हल्का ब्राउन हो जाए तब इसके अंदर आपको तीन मीडियम साइज़ के आपको डालने हैं टमाटर। जब टमाटर अच्छे से गल जाए, उसका पल्प भी अच्छे से एकदम सॉफ्ट हो जाए, तब आपको इसके अंदर डाल देने हैं बॉईल करे हुए मटर। तो मटर मैंने बॉईल करके रखा था, तीन चार सीटी लगा लीजिएगा तो मटर बहुत अच्छे से गल जाते हैं। अब मटर को अच्छे से प्याज और टमाटर में मिक्स कर दीजिए। फिर अब आपको क्या करना है, इसके कड़छी की सहायता से थोड़ा-थोड़ा सा आप मटर को मैश कर दीजिए। इससे जो टेस्ट है बहुत ही अच्छा आता है और जो कुलचे वाला होता है वो भी थोड़े से मैश करता है, जिससे इसका टेस्ट थोड़ा सा अच्छे से आ जाता है। अब इसमें मसाले ऐड कर देंगे। तो आधी छोटी चम्मच यूज़ कर रहे हैं काली मिर्च पाउडर, इससे तीखापन और टेस्ट अच्छा आएगा। आधी छोटी चम्मच जीरा पाउडर डालना है और काला नमक डाल रही हूँ स्वाद के अनुसार, इसमें आप काला नमक डाल लीजिए, सेंधा नमक भी डाल सकते हैं, कोई भी नमक जो आप यूज़ करते हैं वो डाल लीजिए। और साथ में ही आपको डालना है इसके अंदर एक छोटी चम्मच आपको डालना है चाट मसाला पाउडर, इससे टेस्ट बहुत ही अच्छा आता है। और आधी छोटी चम्मच लाल मिर्च पाउडर डाल लीजिए और एक छोटी चम्मच से आपको डालना है इसमें आमचूर पाउडर, इससे खट्टापन बहुत ही अच्छा लगेगा। और थोड़ा सा इसमें आप दो पिंच इसमें हींग भी डाल लीजिए, इससे जो है मटर जो है नुकसान नहीं करेगी और बहुत ही अच्छा टेस्ट आएगा। और साथ में आपको इसमें नींबू का रस डाल देना है, तो इतनी क्वांटिटी में एक नींबू का रस डाल दीजिए और जब सर्व करेंगे तब भी नींबू डालते हैं, इसलिए बाद में भी यूज़ कर लीजिएगा। तो इसमें आपको हरी मिर्चें थोड़ी कटी हुई है और ढेर सारा हरा धनिया बारीक कटा हुआ डालना है और फिर इसे अच्छे से मिक्स कर देना है। एकदम ये बाज़ार जैसा आपको मटर बन के तैयार है, बहुत ही स्वादिष्ट है और बहुत ही चटपटे करारे हैं। तो चलिए साथ में कुलचे सेक लेते हैं। तो कुलचे मैंने बनाए नहीं हैं, मैं इसको रेडीमेड ले रही हूँ और कभी मैं इसकी रेसिपी शेयर ज़रूर करूँगी। तो मैंने इस तरह से पैकेट मिलते हैं, वो पैकेट ले लिए हैं और इसे थोड़ा सा घी या बटर लगा के आपको तवे पे सेक लेना है दोनों तरफ से हल्के हल्के, और एकदम गर्म हो जाना चाहिए, तेज़ आंच पे नहीं सेकना है, एकदम धीमी आंच पे सेकना। और अच्छे से जब गर्म हो जाए तो गर्मा गर्म मटर के साथ आप परोसिए। तो चलिए सर्व कर लेते हैं। तो दो मैंने कुलचे अच्छे से गर्म कर लिए हैं। तो मटर भी देखने में बहुत ही खूबसूरत लग रहे हैं, तो टेस्ट तो होगा ही एकदम मज़ेदार। तो बहुत ही स्वादिष्ट हमारे ये मटर बने हैं। तो साथ में हरी मिर्चें रख लीजिए, नींबू रख लीजिए, ऊपर से थोड़ा सा हरी मिर्च और हरा धनिया स्प्रेड करके आप इसको सर्व कीजिए। बहुत ही टेस्टी और बहुत ही मज़ेदार लगेगा, बाज़ार से भी अच्छा स्वाद आपको मिलेगा, बहुत ही स्वादिष्ट लगता है। तो फ्रेंड्स एक बारी इस तरह से ज़रूर ट्राई कीजिएगा। फ्रेंड्स अगर आपको मेरी ये रेसिपी अच्छी लगी तो मेरी वीडियो को लाइक ज़रूर कर दीजिएगा, मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए। अगर आप मेरे नए व्यूवर्स हैं तो ज़रूर सब्सक्राइब कर लीजिए ताकि आपको नोटिफिकेशन मिलता रहे। नेक्स्ट वीडियो मिलेंगे। Thank you for watching.